नमस्कार दर्शकों, आप सबका स्वागत है संवाद के आज के सेशन में, जहां हमारा टॉपिक है विकसित भारत। जी हां, विकसित भारत, ऐसा भारत जिसकी कल्पना हर भारतीय ने कभी ना कभी जरूर की होगी। ऐसा भारत जिसका स्वप्न आपने और हमने कभी ना कभी जरूर देखा होगा। हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का संकल्प लिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दो हज़ार सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के 100 वर्ष पूरे हो जाएंगे और दो हज़ार सैंतालीस में हम अपना सौवां स्वतंत्रता दिवस मना रहे होंगे। इसी को आधार बनाते हुए आज हम बात करेंगे विकसित भारत के बारे में, जानेंगे कि विकसित भारत क्या है, इसमें कौन से पहलू शामिल हैं और इस दिशा में कौन सी चुनौतियां मौजूद हैं। और इस चर्चा में हमारा साथ देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं विजन आईएएस की subject matter expert Sona ma'am. तो चलिए मैम से मुलाकात करते हैं। Hello ma'am.
Hello Swati.
तो मैम सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज इस चर्चा में जुड़ने के लिए। तो मैम जैसे कि मैंने अभी जिक्र किया कि दो हज़ार सैंतालीस में प्रधानमंत्री जी ने 100 वर्ष पूरा होने पर भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाने के लिए विजन विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस प्रस्तुत किया है। तो मैम मैं आपसे जानना चाहूँगी कि विजन विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस क्या है?
आ, बिल्कुल स्वाति, सी विजन विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक विकसित राष्ट्र में बदलने हेतु भारत सरकार द्वारा प्रस्तुत किया गया महत्वाकांक्षी दृष्टिकोण है। और जैसा कि आपने भी बताया स्वाति कि हम सभी जानते हैं कि दो हज़ार सैंतालीस हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी वर्ष में हम आज़ादी के सौ वर्ष पूरे करने वाले हैं। तो इसी को लेकर हमारा जो शीर्ष थिंक टैंक यानी नीति आयोग है, उनके द्वारा एक जो है डॉक्यूमेंट या विकसित भारत को लेकर एक जो ढांचा है वो रिलीज बेसिकली किया गया है। अब ये जो डॉक्यूमेंट है उसमें हमने क्या टारगेट रखे हैं, तो सबसे पहला हमारा टारगेट है कि भारत को हम इकोनॉमिकली एक developed nation में कन्वर्ट करें। अब इसको लेकर हमारा क्या आइडिया है? आइडिया है कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत 30 ट्रिलियन डॉलर economy बन पाए। अब आर्थिक विकास के इस लक्ष्य के साथ साथ हमने पर्यावरणीय स्थिरता को भी महत्व दिया है। सामाजिक संकेतकों के फ्रंट पर हम अच्छा कर पाएँ, इसको भी हमने अपने लक्ष्यों में शामिल किया है। साथ ही हमारा जो शासन है वो प्रभावी हो। तो ये सारे फैक्टर हैं जिनको हम विजन विकसित भारत दो में शामिल करके आगे बढ़ रहे हैं। अगर मैं कार्यक्रम की बात करूं स्वाति, तो हमारा कार्यक्रम काफ़ी जो है महत्वाकांक्षी और रेवोल्यूशनरी तरह का कार्यक्रम है, जिसके केंद्र में हमने सक्रिय और सचेत नागरिक वर्ग और उसमें भी मुख्यतः युवा वर्ग को रखा है। ये विजन डॉक्यूमेंट क्या कहता है कि जो हमारा नागरिक वर्ग है वो काफ़ी जिम्मेदार होना चाहिए, उसे काफ़ी जागरूक होना चाहिए, उसमें विकसित भारत को लेकर आत्मसमर्पण का भाव होना चाहिए, विश्वास का भाव होना चाहिए। और वही युवा, युवा तो हमारा टैलेंट पूल है, उनको जो है अपनी प्रतिभा का इस्तेमाल करना है, दृढ़ संकल्प का भाव उनमें होना चाहिए और सक्रियता भी होनी चाहिए। और साथ ही हम इस बात पर भी फोकस कर रहे हैं कि जो हमारा युवा वर्ग है वो सिर्फ कार्य करने हेतु ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि नीति निर्माण के भी वो केंद्र में है। और इसी विचार को अमली जामा पहनाने हेतु जो है हम क्या देख रहे हैं कि युवा वर्ग है वो मैसेज भी रिसीव कर रहा है। हम क्या देख रहे हैं कि व्हाट्सएप पर एक मैसेज आता है जो क्या कहता है, विकसित भारत संपर्क। युवाओं से संपर्क किया गया है कि आप अपने आइडिया सरकार तक पहुंचाओ कि भारत को कैसे हम दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित राष्ट्र में बदल सकते हैं। तो जब संपूर्ण नागरिक समाज, जिसके केंद्र में मैंने बताया युवा है, सबकी साझेदारी होगी, तब भारत को हम विकसित भारत में बदल पाएंगे। और कार्यक्रम में मुख्य जिम्मेदारी दी गई है हमारे उच्च शिक्षा विभाग, शिक्षा मंत्रालय के तहत ये कार्यरत हैं। इनको कहा गया है कि ये संचार और आउटरीच के जो मामले हैं उनको देखेंगे। तो ये है हमारा विजन विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस।
जी मैम, आपने काफ़ी अच्छे से हमारे दर्शकों के लिए एक्सप्लेन किया कि आखिर विजन विकसित भारत 2047 क्या है। तो मैम, हम सब जानते हैं कि भारत एक विकासशील देश है और अब हम 2047 तक विकसित होने की बात कर रहे हैं। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि विकासशील से विकसित होना क्या है, आखिर विकसित होने के पैमाने क्या हैं?
जी स्वाति, इस फ्रंट पर मैं बात करूं उससे पहले मैं एक भ्रम यहाँ पर दूर करना चाहूँगी। सामान्यतः जब हम विकासशील, विकसित या अल्प विकसित की बात करते हैं तो एक तथ्य हमारे दिमाग में रहता है। वो तथ्य क्या है कि शायद आर्थिक पैमाना ही वो आधार है जिसके आधार पर ये वर्गीकरण होता है। लेकिन सत्य ये है कि सिर्फ आर्थिक क्षमता ही वो आधार नहीं है और कुछ और चीज़ें हैं जिसको भी हम इंक्लूड करके चलते हैं। तो अगर सबसे पहले मैं आर्थिक क्षमता के बारे में बात करूं तो हम क्या देखते हैं, वैश्विक स्तर पर बहुत सारे संस्थान काम करते हैं, वर्ल्ड बैंक है, यूएन है, और मुख्यतः अगर मैं वर्ल्ड बैंक की बात करूं तो उन्होंने कंट्रीज़ को उनकी आर्थिक क्षमता के आधार पर चार भागों में वर्गीकृत किया है। सबसे पहले हैं लोअर इनकम कंट्रीज़, दूसरे नंबर पर है लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज़, फिर है हायर मिडिल इनकम कंट्रीज़ और लास्ट में है हाई इनकम कंट्रीज़।
उनका ये क्लासिफिकेशन है, लेकिन क्या देखते हैं हम कि इस क्लासिफिकेशन को वैश्विक स्तर पर सार्वभौमिक स्वीकार्यता नहीं मिली है। अगर मैं आर्थिक विशेषज्ञों की बात करूँ तो उनका क्या कहना है? कुछ का कहना है कि अगर किसी कंट्री में पर कैपिटा इनकम पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच है तो वो इकोनॉमिकली डेवलप्ड कंट्री है। दूसरे विशेषज्ञों का कहना है कि नहीं, पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार डॉलर पर कैपिटा इनकम है तो एक कंट्री डेवलप्ड कंट्री कहलाएगी। तो आप देख रही हो कितना जो है मतभेद इस मुद्दे पर हमें देखने को मिल रहा है। और जैसा कि मैंने शुरुआत में ही बताया था कि चलिए ठीक है, ये आंकलन है, लेकिन सिर्फ आपकी पर कैपिटा इनकम क्या है या पर कैपिटा जीडीपी क्या है, ये एकमात्र आधार कभी भी नहीं हो सकता है और इसे हम कतर के उदाहरण के माध्यम से देख सकते हैं। आप पाएंगे स्वाति कि कतर वैश्विक स्तर पर एक हाई पर कैपिटा जीडीपी वाली कंट्री है, लेकिन उसके बावजूद भी शिक्षा के फ्रंट पर, इंफ्रास्ट्रक्चर के फ्रंट पर और जो इनकम है उसके डिस्ट्रीब्यूशन के फ्रंट पर कतर की स्थिति उतनी अच्छी नहीं है। इसलिए बहुत सारी संस्थाएं हाई पर कैपिटा इनकम के बावजूद उसे किस कैटेगरी में रखती हैं? डेवलप्ड की कैटेगरी में रखती हैं। तो सबसे पहले हमें यही क्लियर करना था कि सिर्फ पर कैपिटा जीडीपी एकमात्र आधार नहीं है जिसके आधार पर आप विकसित राष्ट्र कहलाएंगे।
तो मैम अगर ये आधार नहीं है तो मैं जानना चाहूँगी कि आखिर आधार क्या है?
बिल्कुल स्वाति, ये एक आधार है जो मैं कहना चाह रही थी, उसके अनुसार एकमात्र आधार नहीं है। हम पर कैपिटा जीडीपी को तो कंसिडर करते हैं, लेकिन उसके साथ जीवन स्तर क्या है लोगों का, इसे भी देखते हैं, क्योंकि अपने आप में सिर्फ पर कैपिटा जीडीपी लोगों की अच्छे जीवन स्तर को इंश्योर नहीं करती है। दूसरी चीज़, इनकम के साथ साथ इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है ये भी जरूरी हो जाता है। सोशल, फिजिकल, टेक्निकल तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है किसी भी कंट्री में। सामाजिक संकेतक जैसे infant mortality rate, mother mortality rate, इन सब के फ्रंट पर कोई भी कंट्री कैसा परफॉर्म कर रही है ये भी कंसिडर किया जाता है। इतना ही नहीं, इकोनॉमिक ट्रांजिशन में आप किस स्थिति में हैं, आप अभी एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री हैं, आपके यहाँ इंडस्ट्री का ज़्यादा योगदान है या आपके यहाँ सर्विस सेक्टर का ज़्यादा योगदान है, सभी फैक्टर्स को देखा जाता है। अगर किसी कंट्री में सर्विस सेक्टर आज के समय में प्रमुख भूमिका निभा रहा है तो ये भी उसके विकसित कहलाने का एक क्राइटेरिया होता है, यानी वो कंट्री नॉलेज बेस्ड कंट्री या इकोनॉमी होनी चाहिए। इतना ही नहीं, इन सारे फैक्टर्स के साथ ह्यूमन फैक्टर भी ज़रूरी है, यानी आपके यहाँ जो लोग हैं उनका टेम्परामेंट कितना साइंटिफिक है, कितना लॉजिकल वो सोच पा रहे हैं। तो ये सारे फैक्टर्स मिलकर किसी भी कंट्री को डेवलपिंग नेशन से एक developed nation में कन्वर्ट करते हैं। तो पर कैपिटा इनकम एक स्टैंड अलोन या एक अकेला मापक नहीं है, बल्कि ये सारे ही मिलकर जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
जी मैम। मैम, हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने कहा कि किसी भी राष्ट्र के लिए एक ऐसा समय आता है जब वह अपनी विकास यात्रा में तेजी से प्रगति करता है। भारत के लिए यह अमृत काल चल रहा है और यह भारत के इतिहास का वह काल है जब वह तेजी से छलांग लगाने जा रहा है। तो इसी पर मैं भारत की सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक विकास की वर्तमान स्थिति क्या है, इस बारे में आपसे जानना चाहूँगी।
जी स्वाति, बिल्कुल। आ, जैसा आपने कहा कि अभी हम अमृत काल में हैं और भारत के अमृत काल में होने के बहुत सारे संकेत भी हमें मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला और सर्वाधिक महत्वपूर्ण संकेत है हमारी जीडीपी। स्वाति, हमारी जीडीपी परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से तो तीसरी बड़ी जीडीपी बन ही चुकी है। अगर मैं नॉमिनल जीडीपी की बात करूँ तो अभी नॉमिनल जीडीपी के आधार पर भारत विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है और वैश्विक संस्थानों के ऐसे आंकड़े आए हैं, ऐसे अनुमान आए हैं कि निकट भविष्य में भारत विश्व की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है। इसके अलावा गरीबी निवारण, जिसके स्तर पर भी हम देख रहे हैं कि भारत काफ़ी अच्छा काम कर रहा है और विगत जो दो दशक रहे हैं वो हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहे हैं, क्योंकि चरम तरह की जो गरीबी की दशाएँ हैं उनमें हमने काफ़ी अच्छी प्रगति की है। अगर मैं बहुआयामी निर्धनता की बात करूं, क्योंकि इस पर आधारित नीति आयोग के द्वारा बहुआयामी निर्धनता या मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी इंडेक्स भी जारी किया जाता है। इस इंडेक्स के अनुसार भारत में बहुआयामी निर्धनता में 2015-16 से लेकर 2021 तक 10 परसेंट पॉइंट्स की कमी आई है, जो कि काफ़ी अच्छी प्रगति को दिखाता है। अगर मैं जीवन प्रत्याशा की बात करूं तो इस फ्रंट पर भी हम अच्छा कर रहे हैं। आंकड़े कह रहे हैं कि हमारे यहाँ जीवन प्रत्याशा या लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़कर मोर देन 70 हो चुकी है। पर्यावरण के पक्ष में मैं बात करूं तो हम काफ़ी अच्छी प्रगति कर रहे हैं। हमने 2070 तक के लिए नेट जीरो एमिशन का टारगेट डिसाइड किया है। इतना ही नहीं, भारत बहुत सारे अपने टारगेट्स को लेकर तो काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं और अपने टारगेट भी हमने पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से बढ़ा दिए हैं। लाइक हमारा आईएनडीसी जो पेरिस एग्रीमेंट है उसके तहत आईएनडीसी की जो व्यवस्था है उसमें हमारा टारगेट था कि 2030 तक जो हमारी एमिशन तीव्रता है, उत्सर्जन तीव्रता है, उसे 2005 के स्तर से 33 से 35 प्रतिशत तक कम करना था। लेकिन अब हमने महत्वाकांक्षी होते हुए अपने इस 33 से 35 परसेंट वाले टारगेट को बढ़ाकर 45 परसेंट कर दिया है। हमारी एनर्जी बास्केट में पहले हमारा अनुमान था कि 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित जो ऊर्जा है उसकी हिस्सेदारी 40 परसेंट तक रहेगी। इस टारगेट को भी हमने बढ़ाकर अब 50 परसेंट कर दिया है। ये दिखाता है कि भारत जो है हरित इकोनॉमी की तरफ भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। और इसी के साथ जैसा कि विजन विकसित भारत दो डॉक्यूमेंट भी युवाओं पर आधारित है, तो युवाओं के संदर्भ में भी भारत की स्थिति अच्छी है। और ऐसा मैं इसलिए कह सकती हूँ क्योंकि भारत डेमोग्राफिक डिविडेंड की स्थिति से गुजर रहा है, जो किसी भी राष्ट्र के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है, क्योंकि उसकी जनसंख्या में बड़ा वर्ग युवा वर्ग होगा और युवा वर्ग ही है जो राष्ट्र निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। तो ये सारे संकेतक हैं जो दिखा रहे हैं कि भारत अब अमृत काल में है, भारत के पास अवसर हैं। इन अवसरों का लाभ उठाते हुए भारत भारत को दो तक विकसित भारत में बदल सकता है।
जी मैम, तो मैम इसी से जुड़ा हुआ मेरा अगला प्रश्न है, क्या आप उन विशिष्ट उदाहरणों के बारे में हमें बता सकते हैं जो विकसित भारत बनने की दिशा में महत्वपूर्ण है?
आ, क्यों नहीं स्वाति? सी, जैसा कि मैं बात कर रही थी कि भारत विश्व में सबसे तेज़ी से आगे बढ़ने वाली अर्थव्यवस्थाओं में से एक है और साथ ही राजनीति के फ्रंट पर भी हम जो है विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्रों में से एक है। अगर मैं कुछ विशिष्ट उदाहरणों की बात करूँ तो सबसे पहला उदाहरण तो हो सकता है हमारी जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान। स्वाति, हमारी जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान बढ़कर 50 प्रतिशत से भी अधिक हो चुका है, जो कि एक अच्छा संकेतक है। इसके अलावा मैं बात करूँ तो कुछ क्षेत्रक हैं जो हमारी इकोनॉमी में आज के समय में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, जिसमें से एक है फार्मेसी। भारत को विश्व की फार्मेसी का भी दर्जा दिया गया है और ऐसा इसलिए दिया गया है क्योंकि वैक्सीन उत्पादन में तो भारत अग्रणी है ही है, वही जेनरिक जो मेडिसिन्स हैं उनके उत्पादन और उनके निर्यात में भी भारत जो है वो एक अग्रणी राष्ट्र बना हुआ है। इसके अलावा अगर मैं मिशन चंद्रयान की बात करूं, मिशन मंगलयान की बात करूं, आदित्य एल वन की बात करूं, तो ये क्या दिखाता है कि स्पेस प्रौद्योगिकी में भी भारत काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और सिर्फ अब हम अपनी ही सैटेलाइट लॉन्च नहीं कर रहे हैं, बल्कि कमर्शियल वे से भी सैटेलाइट को लॉन्च करके भारत अपनी क्षमता का लोहा मनवा रहा है। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर के फ्रंट पर भी हम अच्छा काम कर रहे हैं और सिर्फ फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बल्कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के फ्रंट पर भी हमारी प्रगति देखने लायक है। आज के समय में हम देखते हैं कि फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ में हमारे यहाँ डिजिटलाइजेशन हो गया है, जिसके लिए हम टर्म यूज करते हैं fintech. Ease of doing business को बढ़ावा देने के लिए चीज़ों को हम डिजिटली करने की कोशिश कर रहे हैं। इवन स्वाति, आप देखेंगे कि जो गवर्नमेंट प्रोग्राम है उनको भी हम लोगों तक डिजिटल वे से पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमारी जो इकोनॉमी है वो काफ़ी तेज़ी से तकनीक प्रौद्योगिकी या फिर मैं कहूँ कि डिजिटलाइजेशन के पाथ पर आगे बढ़ रही है। अगर मैं भौतिक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं तो हमारे यहाँ रेल नेटवर्क, सड़क नेटवर्क सब विस्तारित हो रहा है। उड़ान जैसी स्कीम हम लेकर आए हैं जिसके चलते कि जो सिविल एविएशन है यानी जो वायु मार्ग हैं उनके माध्यम से भी हम अपने यहाँ जो ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज हैं उनको बढ़ा पाएँ। तो ये सारे फ्रंट हैं जहाँ पर हम देखते हैं कि भारत अच्छा प्रदर्शन कर रहा है।
इसी के साथ हम और क्या देखते हैं कि जो वैश्विक नेतृत्व में भारत की भूमिका है वो भी काफ़ी जो है प्रशंसनीय रही है। जी ट्वेंटी अभी हमने देखा तो भारत की जो भूमिका है जी ट्वेंटी में काफ़ी सराहनीय रही है और भारत अब अपने आप को दक्षिण की जो विश्व है उसके एक महत्वपूर्ण नेता या उसकी एक आवाज़ के रूप में प्रस्तुत कर रहा है। तो ये भारत की कूटनीतिक बढ़त को भी दिखाता है। तो चाहे राजनीतिक फ्रंट की बात करें, चाहे आर्थिक फ्रंट की बात करें या कूटनीति के फ्रंट पर बात करें, ऐसे अनेक उदाहरण आप देखेंगे स्वाति जो दिखाता है कि भारत इस दिशा में अब संकेत दे रहा है कि वो समय दूर नहीं जब भारत भी एक विकसित राष्ट्र बनेगा।
जी मैम, आपने काफ़ी स्पष्ट तरीके से उदाहरण दिए। मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि हम उन चुनौतियों की पहचान और प्राथमिकता कैसे तय करते हैं जिनका सामना भारत को विकसित राष्ट्र बनने के लिए करना पड़ सकता है?
आ, बिल्कुल स्वाति, अगर मैं चुनौतियों के फ्रंट पर बात करूँ तो सबसे पहली चुनौती हमें प्रशासनिक स्तर पर देखने को मिलती है। बार बार हमारी प्रशासनिक जो व्यवस्था है उसकी जवाबदेहिता पर प्रश्न उठते रहते हैं और यहाँ पर सिर्फ प्रशासनिक व्यवस्था में ही हम कमी नहीं देख सकते, बल्कि हमारा जो नागरिक समुदाय है उसमें भी जागरूकता का अभाव है, जिसके चलते वो प्रशासनिक जवाबदेहिता को सुनिश्चित नहीं करवा पाते। इसके अलावा जो हमारी संस्थाएँ हैं जो राष्ट्र में शासन व्यवस्था को चलाती हैं, उनका सजग होना भी ज़रूरी है। लेकिन हम क्या देखते हैं कि हमारे यहाँ जो संस्थाएँ हैं उनमें भी जवाबदेहिता का अभाव देखने को मिलता है, स्वायत्तता की कमी है, राजनीतिक तटस्थता जो है उसका अभाव देखने को मिलता है और साथ ही बदलती तकनीक और नवाचार के अनुसार जो स्वीकार्यता उनमें होनी चाहिए वो नहीं देखने को मिल रही, जिसका ओवरऑल इम्पैक्ट हमें हमारी शासन व्यवस्था पर देखने को मिल रहा है। बार बार न्यूज़पेपर वगैरह में स्वाति आप पढ़ती होंगी और हमारे जो दर्शक हैं वो भी देखते होंगे कि हमारी संस्थाओं की राजनीतिक तटस्थता पर प्रश्न उठते हैं, साथ ही संस्थाओं की जो कार्यदक्षता है उस पर भी प्रश्न उठते रहे हैं और इन प्रश्नों की लिस्ट में संसद जो हमारी सर्वोच्च संस्था है वो भी नहीं बच पा रही है। तो ये फैक्टर हैं जो चुनौती हमारे लिए क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि यहीं से सारे रूल रेगुलेशन बनते हैं, यहीं से संस्थाएँ हैं जो प्रभावी शासन को सुनिश्चित करती हैं। अगर इस फ्रंट पर कमी है तो फिर बहुत सारी आगे चलकर चुनौतियां हमें देखने को मिलेंगी। इसी के साथ अगर मैं एनवायरनमेंट के फ्रंट पर बात करूं तो हमने देखा स्वाति कि हमने काफ़ी अच्छी प्रगति की है, जो कि अच्छी बात है, लेकिन जैसे जैसे भारत में पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी वैसे ही वैसे उम्मीद है कि जो बढ़ने वाला एमिशन है, जो हमारा अभी at present C O two emission है, वो भी बढ़ जाएगा, क्योंकि एक सामान्य सहसंबंध होता है जो देखने को मिलता है जीडीपी और ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन के बीच। तो उसको लेकर हमारी रणनीति अभी बहुत क्लियर नहीं है कि इन फ्यूचर इस तरह के प्रॉब्लम का हम कैसे समाधान करेंगे।
साथ ही मैंने बात की थी जब मैं विकसित राष्ट्रों के लिए क्राइटेरिया की बात कर रही थी कि कोई भी कंट्री जब नॉलेज इकोनॉमी है तब हम इसे एक फैक्टर मानते हैं कि वो विकसित इकोनॉमी है। लेकिन भारत के संदर्भ में हम क्या देख रहे हैं कि नॉलेज इकोनॉमी, ज्ञान अर्थव्यवस्था बनने के लिए हमारे यहाँ रिसर्च डेवलपमेंट तो पहले अच्छा हो, लेकिन इस फ्रंट पर क्या पाते हैं कि आज भी हमारी जीडीपी का लगभग 0.7 परसेंट है जो हम आर एन डी पर खर्च कर रहे हैं। तो कैसे हम भारत को एक विकसित राष्ट्र बना पाएंगे? इसी के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर पर निसंदेह हमने काम किया है, हमने प्रगति भी की है, लेकिन आज भी दो इश्यू हैं। आज भी हमारा लॉजिस्टिक कॉस्ट लगभग 13 से 14 परसेंट के आसपास बना हुआ है। ये वैश्विक औसत जो लगभग 8 से 9 परसेंट है उससे काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसे में हम कैसे अपने यहाँ बिजनेसेस को प्रॉफिटेबल बना पाएंगे? और दूसरा जो पहलू है वो है निजी क्षेत्र की भूमिका। सरकार के पास संसाधन सीमित है और जिम्मेदारियां अनंत हैं। संसाधन सीमित है तो उनको बांटकर इस्तेमाल करना है। ऐसे में सरकार ने सोचा कि क्यों ना निजी क्षेत्र की भूमिका हम इंफ्रास्ट्रक्चर में बढ़ाएं। लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि सरकार की अनेक कोशिशों के बावजूद अलग-अलग तरह के हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप एग्रीमेंट्स लेकर आए, लेकिन फिर भी निजी क्षेत्र का उत्साह उतना नहीं है। अगर मैं कौशल, स्किल के बारे में बात करूं तो किसी भी नेशन की जो ह्यूमन कैपिटल होती है वो उसके डेवलपमेंट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी कड़ी होती है। लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि हमारे यहाँ लोगों को भारत का जो विकास की कहानी है उसमें विश्वास नहीं है, जिसके चलते ब्रेन ड्रेन की समस्या देखने को मिलती है। लोग यहाँ से शिक्षित होकर स्किल लेकर जो विकसित राष्ट्र अभी हैं उनकी तरफ चले जाते हैं, क्योंकि बेहतर जीवन, बेहतर सुविधाएं उन्हें यहाँ पर मिल रही हैं। तो जिसका लाभ वो उठाते हैं तो भारत से ब्रेन ड्रेन हो रहा है। इसके अलावा एक लिस्ट, लास्ट पॉइंट, लेकिन ये भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि लोगों की सोच क्या है, मानसिकता क्या है, ये भी ज़रूरी भूमिका निभाती है। आज भी हमारे यहाँ लोगों में विचारों का खुलापन उतना नहीं है, विविध तरह की जो सांस्कृतिक पहचान है उनको लेकर स्वीकार्यता नहीं है, नवाचार को लेकर स्वीकार्यता नहीं है। तो जब तक ये सारे चैलेंजेस हमारे सामने रहेंगे, ये हमारे लक्ष्य को बाधित करते रहेंगे। तो इनको लेकर हमारी पॉलिसी मोटा-मोटा हमें ये डिसाइड करना पड़ेगा कि किस तरह के चैलेंज शॉर्ट टर्म में हम सॉल्व कर सकते हैं, किस तरह के चैलेंज लॉन्ग टर्म में हम सॉल्व कर सकते हैं, हमारी प्राथमिकता क्या हो, इसका हमें निर्धारण करना पड़ेगा।
जी मैम। मैम, देश भर के विविध सांस्कृतिक परिदृश्य और भौगोलिक विविधताओं को ध्यान में रखते हुए ये जो चुनौतियां आपने मेंशन की, उनको काबू पाने के लिए आप क्या सुझाव देना चाहेंगी?
आ, स्वाति, अगर मैं समस्याओं के समाधान की बात करूं तो सबसे पहले तो इकोनॉमिक फ्रंट पर जो प्रॉब्लम आती है कि ठीक है, हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा करना है, इकोनॉमी की कैपेसिटी को बढ़ाना है, साथ ही जो सामाजिक संकेतक हैं उन पर हमें अच्छा करना है। तो ये तो सारे समाधान हैं जिनकी हम सामान्यतः बात करते रहते हैं, लेकिन आज के इस सेशन में मैं इसके अलावा कुछ सजेशंस हैं जिन पर फोकस करना चाहूँगी। तो जिनमें सबसे पहले है हमें साइकी पर काम करना है, यानी मानसिकता पर काम करना होगा। अब इसका सिंपल सा तात्पर्य यहाँ पर ये है कि हम सार्वजनिक रोल मॉडल लेकर आएँ जो लोगों को प्रेरित करें, हम अपने आम आदमी को काबिल आदमी बना पाएँ, इस चीज़ पर हमें फोकस करना पड़ेगा। हमारे देश का जो नागरिक वर्ग है उसमें देशभक्ति का भाव, समर्पण का भाव, सेवा का भाव हमें सृजित करना पड़ेगा, क्योंकि यही बात हमारे विजन डॉक्यूमेंट में भी की गई है कि तभी भारत जो है दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित राष्ट्र बन पाएगा। साथ ही सामान्यतः हमारा झुकाव समस्याओं की तरफ अधिक रहता है, लेकिन हमें समस्याओं में भी अब अवसर खोजने पड़ेंगे ताकि हम अपने इस स्वप्न को पूरा कर पाएँ। साथ ही प्रशासनिक स्तर पर तो हमें काम करना ही पड़ेगा। हमारी प्रशासनिक व्यवस्था सुदृढ़ रहे, सुचारू रहे, ये ज़रूरी है। और साथ ही जो प्रशासनिक संस्थाएँ हैं उनमें जवाबदेहिता बनी रहे, वो सुचारू रूप से काम कर पाएँ। और साथ ही समय के अनुसार जो हमारी प्रशासनिक व्यवस्था में, हमारी संस्थाओं में जिस तरह के सुधार की आवश्यकता है, वो सुधार करने में हम हिचकिचाएँ नहीं, तभी राष्ट्र प्रगति के पथ पर आगे बढ़ेगा। जहाँ तक बात है पर्यावरण की, तो नीति के स्तर पर तो हम काम करते ही हैं और कर भी रहे हैं, हमें आम नागरिक के स्तर पर भी काम करना पड़ेगा। बचपन से ही बच्चों को किस तरह से जो है पर्यावरण हमारे लिए ज़रूरी है, इस मामले में शिक्षित किया जाए, इस विचारधारा को फैलाया जाए कि ऊर्जा का संरक्षण ही ऊर्जा का बचाव है, तभी भारत अपनी ग्रोथ के साथ अपने जो टारगेट्स है पर्यावरण को लेकर उनको एफिशिएंटली पूरा कर पाएगा। जैसा मैंने अभी आपको बताया था, ब्रेन ड्रेन की समस्या हमारे यहाँ है, तो क्यों ना इस ब्रेन ड्रेन को हम ब्रेन गेन में बदलें। हम कोशिशें भी कर रहे हैं, प्रवासी भारतीय सम्मेलन हम करते रहे हैं, साथ ही ऐसी बहुत सारी स्कीम्स हम लेकर आ रहे हैं जिससे प्रवासियों के पास जो धन संचयित है उसे वो भारत में निवेश करें और उससे हमें लाभ मिले। और last but not least Swati, जैसा कि हमने बताया और देखा भी कि हमारे यहाँ विविध सांस्कृतिक परिदृश्य हैं, तो संस्कृति हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। बट अब तक हम क्या देखते रहे हैं कि हमारे विकास की जो यात्रा है उसमें सांस्कृतिक पहलू कहीं ना कहीं हमारा पीछे रहा है। तो अब आवश्यकता है कि हमारे यहाँ जो सांस्कृतिक विविधताएं हैं हम उनको स्वीकार करें और उन सांस्कृतिक विविधताओं को एक अवसर के तौर पर देखकर ये जो विविधताएं हैं इनको भारत के विकास की जो यात्रा है इसमें हम शामिल कर पाएँ। तो बड़े नीति के स्तर से छोटे-छोटे लेवल तक, लोगों में जागरूकता तक, हर स्तर पर जब हम काम करेंगे, दीर्घकालिक और अल्पकालिक जब प्राथमिकताओं का हम निर्धारण करेंगे और जब सारा भारत एक साथ एकजुट होकर आगे बढ़ेगा, तब कहीं जाकर हम भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित भारत बना सकते हैं। और हमारे प्रधानमंत्री जी का जो विजन है, विजन विकसित भारत दो हज़ार उसे हम अचीव कर पाएंगे।
जी मैम, आपने बिल्कुल सही कहा कि सबके साझा प्रयास से ही इन सुझावों को अमल में लाकर हम विकसित भारत का लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैम आज के संवाद के सेशन में हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों को इतनी सरलता से इतने महत्वपूर्ण मुद्दे पर बात समझाने के लिए।
धन्यवाद स्वाति।
तो दर्शकों, उम्मीद है कि आपको विकसित भारत टॉपिक पर आधारित संवाद का ये सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। जैसा कि हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि आइडिया की शुरुआत होती है आई से और India की भी शुरुआत होती है आई से, उसी तरह विकसित भारत का लक्ष्य भी हम आई से यानी सेल्फ से प्राप्त कर सकते हैं। तो विकसित भारत के लक्ष्य प्राप्ति के लिए हम सबको मिलकर साझा प्रयास करना होगा। उम्मीद है आपको इस सेशन में मज़ा आया होगा और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं और ऐसे ही महत्वपूर्ण मुद्दों पर ऐसी चर्चाएं देखने के लिए Vision IAS के यूट्यूब चैनल को फॉलो करते रहें। धन्यवाद।